नवस्कार दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ हिंदू धर्म में जब का विशेश मातो है प्राचीन समय से ही जब भारतिय संस्कृति वा हिंदू धर्म का अभिन अंगरहा है प्राचीन रिशी मुनी अपनी साधना के दरान जब को खास महतो देती थे जब मुखे रूप से माला के द्वारा किया जाता है जब के लिए रुदराक्ष की माला का प्रयोग किया जाता है लेकिन आज कल बाजार में कई परकार की मालाएं उपलब्ध है जब के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली माला में विशेश रूप से 108 मनके होते हैं। लेकिन आपने कभी सोचा है कि जब करने वाली माला में 108 मनके या मोती ही क्यों होते हैं। आज हम आपको बताएंगे किसके पीछे धार्मिक, जोतिश वा व्यज्ञानिक आधार क्या ह रुद्राक्ष की माला का है खास महतव माला का जब सुमेरू से आरंभ होता है मानता के अनसार सुमेरू को लांगा नहीं जाता सुमेरू पर पहुंचने पर ही एक चकर पूरा होता है एक चकर पूरा होने पर सुमेरू को मस्तक से लगाया जाता है और वहीं से दूसरा चकर आरंभ होता है बर्मान में सुमेरू की स् गुना करने के बाद इसका गुनन फल भी 108 ही आता है इसके लिए 108 को खास महत्व दिया जाता है बड़े धर्मात्माओं वा जग्द गुरुओं के नाम के आगे 108 को सम्मान के रूप में लगाया जाता है धार्मेक आधार हिंदू मानता के अनुसार माला से जब करने से अक्ष भाग यानि कि 1,088,000 बार परवर्तन होता है शे महिने की इन कलाओं के आखरी तीन शो ने हटा कर जब के लिए माला के 108 मनकों का निर्धार्न किया गया है शेव पुरान में कहा गया है कि माला का अंगुठे से जब करने से मोक्ष की प्राप्ती और तरजनी से शत्रु 24 में से 12 घंटे दिन चरया के निकल जाते हैं और बाकी बचते हैं 12 घंटे इसे हिसाब से एक इनसान 12 घंटों में 10,800 बार सांस लेता है इसलिए कहा जाता है कि इनसान को 12 घंटों में 10,800 बार भगवान का समर्ण करना चाहिए लेकिन आज की भाग दोड़ भरी जिंदगी म इतनी बार समर्ण करना मुम्किन नहीं है इसलिए 10,800 की संख्या के पीछे के दो शोनने हटा कर जब करने के लिए 108 संख्या का निर्धार्न किया गया है जोतिश के आधार पर जोतिश के अनसार संपूर्न ब्रहमान को बारा भागों में विभाजित किया गया है इन बारा भागों को राशी कहा जाता है सो दोस्तो आज हमने आपको बताया कि हिंदू धर्मे जब का विशेश महत्व है और खासकर जब माला से किया जाता है और 108 मनकों वाली माला का भी विशेस्थान है ऐसी ही ग्यान वर्धक जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़ी रही है चैनल डी 5 हिंदी के साथ